भगवान राम की प्राण प्रतिष्ठा से पहले प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी रामनगरी अयोध्या पहुंचे हैं। यहाँ भव्य रोड शो में उन्होंने हिस्सा लिया। पूरी अयोध्या उनके स्वागत में बिछी दिखी। हर जगह pm modi का भव्य स्वागत किया गया है। पुष्प वर्षा, रामधुन, शंखनाद, सांस्कृतिक कार्यक्रमों के प्रस्तुति के बीच pm modi ने सभी का अभिवादन किया है और इसको देखते हुए पूरी अयोध्या राममय दिख रही है। धर्मपथ से आगे बढ़ने पर लता मंगेशकर चौक की भी सजावट फूलों से की गई थी। यहां लता जी के स्वरों में राम भक्ति के गीत गूंजते सुनाई पड़े। वहीं से आगे बढ़ने पर रामपथ को भी कई स्थानों पर फूलों से सजाया गया। धर्मपथ से लेकर रामपथ तक जहां तक pm modi का काफिला गुजरा, दोनों तरफ दोहरी बैरिकेडिंग की गई थी क्योंकि सुरक्षा व्यवस्था बहुत ही जरूरी थी। इसके साथ ही अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे समेत सोलह हजार करोड़ रुपए की परियोजनाओं की सौगात भी अयोध्या को मिली। पीएम रेलवे स्टेशन पर नए भवन का लोकार्पण करके छह वंदे भारत और दो अमृत भारत ट्रेनों को भी हरी झंडी दिखाए। अब बाईस जनवरी को भगवान राम की प्राण प्रतिष्ठा होनी है और उसके पहले पूरा अयोध्या राममय हो गया है। पूरी अयोध्या भगवानमय हो गई है। पूरी अयोध्या राममय हो गई है। योगी आदित्यनाथ पहले से ही अयोध्या में मौजूद हैं और लगातार हर चीज पे उनकी निगरानी बनी हुई है। प्रशासन पूरी तरह से चुस्त मुस्तैद है। पंद्रह जनवरी से पहले राम मंदिर के सारे निर्माण कार्यों को पूरा कर लिया जाएगा ताकि बाईस जनवरी को जब भगवान राम अपने गर्भगृह में स्थापित होंगे उस दिन पूरी दुनिया राममय हो जाए। पूरा अयोध्या के साथ पूरी दुनिया भगवान राम के आस्था के उस समुंदर में डुबकी लगा सके, उसके लिए पूरी अयोध्या अब तैयार है। फिनिशिंग का काम राम मंदिर में बहुत ही तेजी से चल रहा है। आप विजुअल्स देख सकते हैं कि किस तरह से आज पूरी अयोध्या राम मंदिर में भगवान राम की प्राण प्रतिष्ठा से पहले ही पूरी अयोध्या राममय हो चुकी है। तो इन तस्वीरों के साथ आपको हम छोड़े जा रहे हैं। मिलते हैं अगले वीडियो में। आप अयोध्या के हर एक अपडेट के लिए बने रहिए Liveupnews24 के साथ। नमस्कार।